ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए ततकार मैहुत ओरल और आप देखरें ततकाल न्यूज लाइफ तालीबान ने भले ही पूरा अफगानिस्तान फत्र कर लिया हो पर इसी देश में एक ऐसा इलाका भी है जहां कदम रखने में ही तालीबान के पसीने चुटते हैं यह वही इलाका है जहाँ से पहले भी ऐसे मिशन छेडę गए है जिसने तालीबान के छक्के चुड़ा दीए थे अब एक बार फिर यही इलाका तालीबान के गले की फास बना हुआ है इस इलाके का नाम है पंजशीर यानि की पास शेर पंजशीर फारशी शब्दे जिसका म मौमुद गजनी के लिए या एक दुर्गम नदी पर बांध बनाया था इसलिए इसे पंजशिर घाटी कहा जाता है पंजशिर घाटी हर जीले में ताजिक जाती के लोग मिलेंगे तालंग में ये बहुमत है ताजिक असल में अफगानिस्तान के दूसरे सबसे बड़े एथन जैसे समुदाय के लोग भी रहते है इसी घाटी में पंजशिर चांदी खनन के लिए मशूर था 1985 तक वहाँ 190 केरेट्स तक की क्रिस्टल मिले थे ऐसा कहा जाता है कि यहाँ जो क्रिस्टल मिले उनकी क्वालिटी कोलंबिया की मुझो खदानों में मिली सबसे बहतरिन क्रिस्टल जैसी है पंजशिर घाटी अब भी तालिबान के खिलाफ मजबूती के साथ खड़ा है ताजकिस्तान में अफगन राजदूद जहिर अकबर के मुताबिक पंजशिर घाटी प्रांत अफगानिस्तान के पहले उपर राश्रपती अमर उल्ला सालेह द्वारा तालिबान के खिलाफ विरोत के लिए एक गड़ के रूप में काम करेगा बता देकी साले ने खुद को अफगनिस्तान का कारेवाक राश्रपती घोशित किया है अमर उल्ला साहिल का जनम पंजशिर प्रांत में हुआ था वह वही प्रशिक्षित हुए ऐसा माना जाता है कि पंजशिर घाटी हमेशा विरोत का केंद्र बना रहा इसलिए इस प्रांत को कोई कभी जीत नहीं सका सवेयत संग अमेरिका और तालिबान अभी तक इस शेत्र पर कभी नियंत्रन नहीं कर सका तालिबान ने अब तक पंजशिर पर हमला नहीं किया है राजनितिक विशिशद्न की माने तो पंजशिर घाटी ऐसी जगह है कि जहा 1996 से लेकर 2001 तक काबूल पर तालिबान शासन का विरोत करने वाले विद्रोही समू का गडबंदन था इस गडबंदन में अहमद शा असूल किक अमरूला सालेह करिम खलीली आसिफ महसेनी अब्दुल रशीद दोस्तम आदी शामिल थे ये सभी पंजशिर के सबसे बड़े न अंगर्श हुआ ना ही कोई आबदाई इस कारण से अमेरिकी मानुइत्या कारेक्रमों के तहत इसे मदद भी नहीं मिल सकी